हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11 forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे DC versus MI Dream11 stats plus info, यानी DC versus MI Dream11 prediction के बारे में, दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस मुंबई इंडियंस में जो मैच खेला जाएगा उसके बारे में। उम्मीद करता हूं कल का दोस्तों आपके लिए मैच बहुत अच्छा गया। मोइन अली को कप्तानी देना सबसे अच्छा डिसीजन रहा। दीपक चाहर को ड्रॉप करना, जयदेव उनादकट को ड्रॉप करके ब्रावो को लेना, ये सब जो डिसीजंस थे काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए अच्छे गए। तीन रात हो गई है, रोज़ हम मैचेस जीत रहे हैं, रोज़ आप बहुत अच्छे से कमेंट कर रहे हैं। सुबह भी किया कीजिए, मैच रिजल्ट के बाद सबका thank you आता है, लेकिन मैच से पहले भी किया कीजिए। मोटिवेशन और पॉजिटिविटी लेवल बहुत हाई रखोगे तो अपने आप जीतोगे। यही रीज़न है अभी तक ग्यारह में से दस मैच आपने बेहद आसानी से जीते होंगे और उम्मीद करता हूँ लास्ट के कुछ डेज में तो आप बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पे, आपने यहाँ पे नीचे जाके कमेंट्स पढ़ लेने हैं फीडबैक के लिए फोरकास्ट फैमिली के, और साथ ही में एक लाख पैंसठ हज़ार लोग जुड़ चुके हैं हमारे टेलीग्राम पे। आप पीछे ना रहें, आप भी जुड़ जाएं। उसी के साथ साथ आपको बता दूं हमारा चैनल बिल्कुल फ्री है। कुछ ऐसे लोग हैं जो हमारे चैनल का नाम यूज़ करके, क्योंकि हमारे यहाँ से इतने लोग ग्रैंड लीग्स विन कर रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी रैंक ला रहे हैं, तो वो यूज़ करके उसको पैसे मांगने की कोशिश करेंगे। आपने बिल्कुल नहीं देना। ये मेरा जो प्रेम है क्रिकेट, ये कोई बिकाऊ प्रेम नहीं है, ये मैं फ्री में करता हूँ और इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं मज़ा करना चाहता हूँ और मुझे मज़ा आता है इसमें। उम्मीद करता हूँ ये बात समझते हुए आप किसी को कभी पैसा नहीं दोगे और खुद पे यकीन करोगे। टेलीग्राम में जुड़ना कैसे है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, टॉप के कमेंट में भी लिंक है। और यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे बताने वाला हूं जो कोई नहीं बताएगा। पहले ही एक ट्रेलर दे देता हूं। पृथ्वी शॉ लास्ट टाइम दिल्ली से मुंबई के सामने तीन मैच खेले थे। तीनों मैच में किसने आउट किया था? ट्रेंट बोल्ट ने। तीनों के तीनों मैच में, फाइनल मैच में खेले नहीं थे, मार्कस स्टोइनिस ओपनिंग पे आए थे। किसने आउट किया था? ट्रेंट बोल्ट ने। जो ओपनर आ रहा है ट्रेंट बोल्ट लेके जा रहा है। शिखर धवन चारों मैच में क्या चले थे मुंबई के आगे? हर चीज़ देखेंगे, वही वो बंदा आपको बता रहा है जिसने लास्ट टाइम शिखर धवन जब सेंचुरी करा था, कैप्टन वाइस कैप्टन करने को बोला था और किए भी थे। तो ये चीज़ें सोचा करो जब नाइन्टी करी थी इनफैक्ट। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कुछ ऐसे प्लेयर्स भी ढूंढने वाले हैं जो कोई नहीं बताएगा। एग्जाम्पल मनी मरन सिद्धार्थ। चलिए अब हम देख लेते हैं ये कौन है। वेन्यू की बात करें, एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में मैच हो रहा है, चेन्नई की पिच है। यहाँ पे नॉर्मली स्पिन बहुत ज़्यादा हो रही है, होती भी ज़्यादा है। पिछले मैच में कुछ अलग ही देखने को मिला। दोपहर का मैच था, बेंगलोर की टीम ने दो सौ रन कर दिए। वहाँ भी विकेट स्लो थी, स्पिन हुई थी, लेकिन विकेट्स के साथ साथ जो बेंगलोर ने बल्लेबाजी करी हैरानजनक थी। एबी डिविलियर्स और मैक्सवेल ने बेहतरीन फिनिशिंग करी जो कि कोई टीम अभी तक कर नहीं पाई थी। रिकॉर्ड्स देखोगे इस पिच के तो मैं आपको कहूँगा वन फिफ्टी से कम उनतीस बार, एक सौ पचास से नब्बे फोर्टी थ्री टाइम्स बने, अबव वन नाइन्टी फिफ्टीन टाइम्स बने। अब आप इसको सिक्सटीन भी कह सकते हो इनफैक्ट लास्ट मैच के बाद। तो आप मान के चलो कि मैं यही कहूँगा वन फिफ्टी वाली पिच है और डिपेंड करता है मुंबई और यहाँ पे दिल्ली की टीम बल्लेबाजी कैसे करती है। दिल्ली का ये पहला मैच है चेन्नई में, मैं उनके हर प्लेयर आपको दिखाऊंगा रिकॉर्ड। अभी तक दिल्ली मुंबई में खेलती आई थी ये वाला आईपीएल।
तो हो सकता है उनको थोड़ी मुश्किलात आए क्योंकि ये विकेट थोड़ी स्लो है। आईपीएल 2019 में पर विकेट के लिए यहाँ केवल 24 रन बन रहे थे, क्लियर एडवांटेज था बॉलर्स को। इस आईपीएल में भी कुछ ऐसा ही रहा है, एक दो मैचेस देखोगे आप हाई स्कोरिंग गए हैं, मैच नंबर 9 और मैच नंबर 3, उसके अलावा विकेट्स विकेट्स और विकेट, 17-17 विकेट जा रही है, इसमें भी 15 चले ही गई थी। तो मान के चलो कि विकेट जा रही है, ये वाला था जो एक हाई स्कोरिंग मैच गया था और इसमें भी बारह विकेट्स गई थी। टोटल अभी तक छः मैचेस में यहाँ एट्टी नाइन विकेट्स गई हैं, फिफ्टी थ्री फास्ट बॉलर्स को, थर्टी वन स्पिनर्स को और पांच रन आउट। और क्लैरिटी के लिए मैंने मैच वाइज भी लिखा है, आप समझ पाएँ। टोटली आप समरी देखोगे फास्ट बॉलर्स डोमिनेट कर रहे हैं, स्पिनर्स ने भी अच्छा किया है, लेकिन इन फास्ट बॉलर्स में हमारे पहले मैच के डिफरेंशियल पे हर्षल पटेल आ गए पांच विकेटें, दूसरे मैच के भी कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आ गए। मैंने हर मैच में आपको कोई ना कोई प्लेयर ऐसा ढूंढ के दिया है जो कुछ कर रहा होगा। रविंद्र जडेजा भी हमारी number one grand league pick थी, मैं खुद रैंक चार पर रहा बड़ी वाली लीग, इस वाली लीग में जो आपको दिखाई थी मैंने टेलीग्राम पर, बस कुछ ही पॉइंट से चूक गया, उसमें जडेजा नहीं थे मेरे पास, उसमें होते तो रैंक वन थी। चलिए कल तो अब जीते, अब हम आज की बात करेंगे, कल की बातें खत्म। मुंबई के लिए इस ग्राउंड पे 11 मैच में दो सौ छियालीस रन रोहित शर्मा, सूर्य कुमार ने 6 मैच में 186 रन किए हैं और इस ग्राउंड पे काफ़ी अच्छा किया है। एवरेज थोड़ी कम हुई है, लास्ट मैच के बाद 10 रन पे चले गए थे, बट इंपॉर्टेंट प्लेयर है। पोलार्ड 10 मैच में 126, लास्ट मैच की नॉक उनकी की थी। क्रिसलिन 3 मैच में 71, हार्दिक 6 मैच में 92, ईशान किशन 4 मैच में 69, डिकॉक 5 मैच में 69, लेकिन इनकी लास्ट मैच की नॉक इंपॉर्टेंट रही थी। क्रुणाल पांड्या 5 मैच में 7 विकेटें, बुमराह 5 मैच में 4 विकेटें। काम कर रहे हैं बुमराह लेकिन विकेट नहीं मिल रहा, ध्यान रखना। राहुल चार पांच मैच में 9 विकेटें। यहाँ पे हार्दिक पांड्या 6 मैच में एक बॉलिंग नहीं करेंगे, इनके कोच ट्रेंट बोल्ट ने, माफ करना ट्रेंट बोल्ट कोच नहीं है, शेन बॉन्ड, वो भी न्यूजीलैंड के ही हैं, उन्होंने बोला है। और ट्रेंट बोल्ट 5 मैच में 7 विकेटें और मार्को यानसेन 2 मैच में 2 विकेटें। आज आपको क्या एक ओवरसीज प्लेयर और चेंज होते दिखेंगे, हाई चांस है। डीसी का परफॉर्मेंस, दिल्ली कैपिटल का परफॉर्मेंस इस ग्राउंड पे, शिखर धवन 7 मैच में 198 है, 39.6 की एवरेज से, तो इनका अच्छा रिकॉर्ड है। ऋषभ पंत एक मैच में 5 रन यहाँ पे, पृथ्वी शॉ के एक मैच में 4 रन है, अजिंक्य रहाणे का यहाँ पे 5 मैच में 58 रन है। थोड़े स्पेलिंग गलत हो गए हैं तो आप थोड़ा सा इसको इग्नोर करना, जल्दी जल्दी में मैंने थोड़े स्पेलिंग गलत कर दिए हैं पृथ्वी शॉ के भी और रहाणे के भी। स्टीव स्मिथ 4 मैच में यहाँ पे 94 रन हैं, अच्छा खासा एवरेज है 31.3 का। इसके अलावा यहाँ रवि अश्विन है 38 मैच में 46 विकेटें, इंपॉर्टेंट। रवि अश्विन चेन्नई के ही पले बड़े हैं, यहाँ पे बहुत खेले हैं, टेस्ट मैचेस में भी अच्छा किया था। थोड़ा स्पिन होता है विकेट तो सामने के left handers Quinton de Kock, Ishan Kishan, Krunal Pandya out कर सकते हैं। कल क्यों मैंने मोइन अली को कप्तानी करी थी, 3 लेफ्ट हैंडर थे सामने, शिवम दुबे, राहुल तेवतिया, तो ये और इवन की डेविड मिलर, तो यहाँ पे एडवांटेज रह जाता है। अमित मिश्रा 6 मैच में 6 विकेटें, उमेश यादव 6 मैच में 3 विकेटें, कगिसो रबाडा और मार्कस स्टोइनिस दो बड़े दिल्ली के प्लेयर इस ग्राउंड पे खेले नहीं है, पिछला आईपीएल हुआ ही यूएई में था, बाकी ये प्लेयर खेले नहीं है यहाँ पे। अब रवि अश्विन का होम ग्राउंड का आपको बहुत लोग बता देंगे, मनी मरन सिद्धार्थ का कौन बताएगा भैया, जिस प्लेयर ने 5 मैच में यहाँ 15 विकेटें लिए हैं उस प्लेयर का तो बताना मुझे ज़रूरी है ना। टीएनपीएल के लिए भी इस बार इनको रिटेन किया गया, इतने सॉलिड परफॉर्मर हैं, बेस्ट प्लेयर्स को रिटेन किया जाता है सिर्फ। और उसके अलावा इन्होंने सैयद मुश्ताक अली में यहाँ पर चेन्नई के लिए बेस्ट बॉलिंग करी थी, तो इनका ध्यान रखना है। ये सिद्धार्थ अगर खेल जाएं डिफरेंशियल पिक रहेंगे और हाई चांस है आज आपको खेलते दिखेंगे।
अभी तक दोनों टीम्स दिल्ली और मुंबई ने 28 मैच खेले हैं, जिसमें 12 दिल्ली जीती है, 16 मुंबई। इत्तेफाक की बात है, लास्ट ईयर इन्होंने चार मैचेस खेले थे, जिसमें क्वालिफायर वन भी था और फाइनल भी, चारों मैच मुंबई जीती थी दोस्त। रन्स के मामले में यहाँ पर Rohit Sharma 633 top run scorer हैं, Pollard 352, Pant 299, de Kock 266, Krunal 249, Ishan Kishan 237, 79 की एवरेज से 79 बेस्ट परफॉर्मेंस इनका रहा है दिल्ली के आगे। Surya Kumar 228, Hardik Pandya 161 and Shikhar के 190 है। शिखर के केवल 190 हैं। चार ईयर चार भी इन्होंने मैच खेले थे लास्ट टाइम, मुंबई से भी ये खेल चुके हैं बहुत पहले, आ, बहुत पहले सीजन्स में, तब भी सोचो। और दिल्ली के लिए ये पहले दो सीजन में भी खेले थे, तो भी इनके केवल 190 रन है। इनका परफॉर्मेंस हेड टू हेड में अच्छा नहीं रहा है शिखर का। मोस्ट विकेट्स बुमराह अठारह, अमित मिश्रा पंद्रह, ट्रेंट बोल्ट तेरह, कगिसो रबाडा आठ, उमेश यादव छः, नेथन कुल्टर नाइल छः। तब भी मैं शिखर धवन को लूंगा दोस्तों, ये मत भूलिएगा अभी की फॉर्म क्या है, ये सोच के रिस्क मत ले लेना कि भैया हेड टू हेड अच्छा नहीं रहा, क्योंकि अभी जो शिखर धवन फॉर्म में है, लास्ट टाइम मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन क्यों थे, दो टीम दी थी, एक में वाइस कैप्टन एक में कैप्टन राहुल के साथ। रीज़न यही था कि ये फ्लॉलेस फॉर्म में चल रहे हैं, अभी एक भी चांस नहीं दिया था उस नब्बे की इनिंग्स में आउट होने का इन्होंने। मोस्ट विकेट्स में देखोगे जसप्रीत बुमराह 18 विकेट्स है, अमित मिश्रा 15 है, मैंने ऑलरेडी बता दिया है सबका, नेथन कुल्टर नाइल का 6 है। DC वर्सेस एमआई के आईपीएल 2020 के मैच आपस में जो हेड टू हेड इन्होंने खेले, चार मैच खेले हैं, फटाफट से देख लेते हैं कौन से। मैच 27 मुंबई जीती पांच विकेटों से, 162 का टारगेट मिला, चेस कर लिया इजीली। शिखर धवन इस मैच में चले थे, ये वाले मैच में शिखर धवन चले थे, उसके बाद तीनों में फेल हुए थे, ध्यान रखना। Shikhar Dhawan 69 not out, Shreyas Iyer खेलेंगे नहीं फिर भी बयालीस किए थे, स्टोइनिस तेरह प्लस एक विकेट, रबाडा दो wicket, Quinton de Kock 53, Surya Kumar Yadav 53, Krunal बारह प्लस एक विकेट। ध्यान रखना शिखर यहाँ पर नॉट आउट गए थे तो भी सिर्फ 69 नॉट आउट तक ही गए थे, लेकिन शिखर ने यहाँ बहुत मुश्किल कंडीशंस में आके रन करे थे बिकॉज मुंबई ने बहुत तंग किया था। अगले तीनों मैचों में आपको शिखर का नाम नहीं दिखेगा क्योंकि चले नहीं थे। ये मैच मैच 51, इसमें भी दिल्ली के 110 पे ही नौ आउट हो गए थे, टॉप ऑर्डर तो पूरा ही फेल हो गया था एक मैच में। तो यहाँ पे आप देखोगे इवन रहाणे, पृथ्वी शॉ, शिखर धवन तीनों ही जीरो पे आउट हो गए थे। ऋषभ पंत 21, Nortje one wicket, Ishan Kishan 72, opening पे आके सब रन मार दिए थे, याद होगा हमारे जीएल कैप्टन थे उस मैच में। Trent Boult three wicket, Jasprit Bumrah three wickets. Match 57 हुआ इनके बीच में, क्वालिफायर वन, पीयूष भाई मैच तो 56 तक होते हैं, उसके बाद नॉकआउट होता है ना मेरे दोस्त, इनका ही हुआ था। मैच 57 मुंबई 200 किया, दिल्ली से चेज नहीं हुआ। ईशान किशन फिर से 55 not out, Surya Kumar Yadav 50, de Kock 40, Bumrah 4 wicket, Boult 2 wicket, Stoinis पैंसठ रन। ये मैच में था आई थिंक कि दिल्ली के टॉप थ्री जीरो पे आउट हो गए थे और उसके बाद स्टोइनिस ने आके पैंसठ रन करके दिए थे और इसी डिसीजन पे स्टोइनिस को नेक्स्ट मैच में फाइनल में ओपनिंग भी करवाया गया, जिसमें बोल्टन को पहले ही गेंद पे आउट कर गए, कॉट बिहाइंड कीपर कैच, जीरो पे गए थे स्टोइनिस। तो यहाँ पे ध्यान रखना, बोल्ट ने तीन विकेट ली, नेथन कुल्टर नाइल ने दो विकेट, रोहित फाइनली फॉर्म में आके सिक्सटी एट, ईशान किशन फिर से तैंतीस not out, Nortje दो wicket, Pant sixty four, Shreyas Iyer sixty five. Iyer को इग्नोर कर सकते हो। देखने वाली बात क्या है, ईशान किशन, ईशान किशन, ईशान किशन, और हर मैच में ही चल रहे हैं मेरे भाई। अब यहाँ पे दिल्ली के लिए एनरिक नोटिया तो अवेलेबल हो गए हैं, क्या यहाँ पे अवेलेबल हो गए हैं दिल्ली के लिए एनरिक नोटिया, लेकिन मेरे को थोड़ा सा खेलने पे डाउट लग रहा है इनके, बिकॉज अभी चार ओवरसीज प्लेयर खेल रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं। स्टीवन स्मिथ जरूर आए हैं, लेकिन एक ही मैच में मौका मिला है। ल्यूकमैन मेरीवेली की जगह एम सिद्धार्थ यहाँ पे आ सकते हैं ताकि एक स्पिन ऑप्शन मिले, या फिर इवन अमित मिश्रा आ सकते हैं क्योंकि रोहित को रोकने का उनके पास एक बहुत अच्छा तरीका है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। पिछली पंद्रह गेंद जो मिश्रा जी ने रोहित को डाली है, चार विकेट, कौन बताया ये आपको? पिछली पंद्रह गेंद का कोई नाम बता दो मुझे जिसने बताया हो, सिर्फ पिछली पंद्रह गेंद का रिकॉर्ड चाहिए मुझे जिसने बताया हो। बेंच पे टॉम क्यूरैन है, अजिंक्य रहाणे है, हेटमेयर है, अमित मिश्रा है। अभी तक इनके लिए best performance by far Shikhar Dhawan, उसके अलावा पृथ्वी शॉ ठीक रहे हैं। ऋषभ पंत फिफ्थ सेकंड मैच में अच्छे रहे थे, मार्कस स्टोइनिस लास्ट मैच में अच्छे रहे थे। क्रिस वोक्स अंडररेटेड प्लेयर, कोई लेता नहीं है। पहले मैच में कैप्टन किया था, दो विकेट लेके गए थे। दूसरे मैच में लोगों ने इनको ड्रॉप करके स्टोइनिस लिए, वहाँ पर स्टोइनिस जीरो पे गए, इन्होंने पंद्रह रन भी किए, विकेटें भी ली। वोक्स इज़ ऐसा प्लेयर जो आकर चुपचाप काम करके चले जाता है, फोरकास्ट फैमिली की तरह असली मैच विनर है, लेकिन क्रेडिट कौन खाते हैं? गाड़ी बंगले वाले, तो ध्यान रखना। बॉलिंग में यहाँ पे अवेश खान बारह ओवर अठासी पे छः, ठीक है, दसवां, बारहवां, पंद्रहवां, उन्नीसवां ओवर। मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कौन किस स्टेज पे ओवर कर रहा है, ये आपको कब हेल्प करेगा, ये आपको तब हेल्प करेगा जब आप ग्रैंड लीग बना रहे हो, ठीक है। जब आपको लगता है ना मिडिल ऑर्डर का कोई प्लेयर है बैट्समैन, वो नहीं चलेगा, तो मिडिल ऑर्डर का बॉलर उठाओ जो उस टाइम पे बॉलिंग करता है। कल क्यों रैना को मैंने ड्रॉप किया था, हाई चांस था उनको मॉरिस लेके जाएंगे, लेकिन किस्मत ऐसी थी कि मॉरिस ने बॉल ही नहीं डाली उनको, जो दो गेंदें डाली खाली, बाकी सब बोले उनकी मोइन अली खेल गए, लेकिन आउट हुए बाद में। लेकिन लॉजिक से चलने में फ़ायदा होता है। यही रीज़न था उस दिन मैं गेल को नहीं लेके गया था। मैचअप्स देखो और यकीन करो बॉलर पे, और क्या किसको लेके आया जाएगा उस बैट्समैन के आगे, सोचो। Rabada eight over seventy three for C three है, ये डेथ में भी आएंगे, ग्यारहवां, सोलहवां, अठारहवां ओवर, ठीक है। Ravi Ashwin five seven nine fourteen important player है, इनको रोहित के आगे भी यूज़ किया जा सकता है। रोहित स्टार्टिंग में कभी स्ट्रगल कर जाते हैं रवि अश्विन जैसे बॉलर के आगे, लास्ट आईपीएल में भी बताया था और उसी मैच में अश्विन ने रोहित की विकेट ली थी। ल्यूकमैन मेरीवाला तीन ओवर बत्तीस पे एक, दूसरा, चौथा और थर्टीन ओवर मुझे लगता है बाहर जाएंगे और सडनली मुझे लगता है कि एक स्पिनर या कोई और प्लेयर आएगा अंदर। ललित यादव का रोल बढ़ेगा, अभी तक इन्होंने एक ही ओवर किया, अगर नहीं जाता ना कोई प्लेयर बाहर तो ललित यादव है सेकंड स्पिनर यूज होंगे और इनका रोल बड़ा हो जाएगा। तो ललित यादव आज हमारी ग्रैंड लीग पिक में आना चाहिए। मैंने अभी तक दोनों मैचेस में आपको ट्राई करने को कुछ खास नहीं बोला और अपनी टीम्स में भी नहीं किया, इस बार करेंगे, आज हम करेंगे ललित यादव को अगर खेलते हैं तो, ठीक है। टॉम क्यूरैन है और अमित मिश्रा है। अगर आप नोटिस करोगे एम सिद्धार्थ अश्विन को आप ट्राई करोगे टीम में, एक्स फैक्टर है एम सिद्धार्थ, हर मैच में लिख के देता हूँ, अभी तक खिलाया नहीं गया है। टोटली आप देखोगे अमेजिंग फॉर्म ललित यादव की तो लिखी थी मैंने, लेकिन एम सिद्धार्थ की फॉर्म देखना, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, पिछले तीन मैच में सेवन विकेट्स है, जिसमें एक मैच में तीन है और एक मैच में चार है। इसके अलावा आपको अगर अमित मिश्रा जी का देखना है, तीन मैच में तीन विकेट है पिछले। डीसी के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख सकते हो, और इसमें आपको जो ध्यान देना है एम सिद्धार्थ पे देना है, जहां मैंने आंखें बनाई है। छः मैच में सोलह विकेटें हैं।
छः मैच में सोलह विकटें हैं, ये टी ट्वेंटी रिकॉर्ड है। पर एवरेज आपको दो से ऊपर विकेट दे रहे हैं, दो पॉइंट पाँच से भी ऊपर विकेट दे रहे हैं, दो पॉइंट सात की एवरेज आ रही है पर पर मैच। कितने पॉइंट बन गए? लगभग सत्तर पॉइंट आपको ऐसे ही दे रहे हैं। तो ट्राई करना अगर खेलेंगे तो। डीसी के last year performance, Dhawan, Stoinis, Pant वही नाम आ रहे हैं, पृथ्वी शॉ थोड़ा सा स्टार्टिंग के बाद स्ट्रगल किए थे। <coughs> पोस्ट विकेट्स में देखोगे रबाडा है तीस विकेट, नोटिया बाईस विकेट, अगर आते हैं टीम में ध्यान रखना। स्टोइनिस के तेरह विकेट, स्टोइनिस की ना इंपॉर्टेंस बढ़ती है इस ग्राउंड पे, यहाँ पे स्लोअर वंस चलती है, मीडियम पेसर्स चल जाते हैं, तो ये मुझे लगता है वेरिएशन से अपने यूज़ किए जा सकते हैं स्टोइनिस। स्टोइनिस की इंपॉर्टेंस इस ग्राउंड पे नॉर्मल ग्राउंड से ज़्यादा है। मुंबई में मैंने तीनों मैचेस में स्मॉल लीग में इग्नोर किया था, कहीं ना कहीं फ़ायदा देखे गया, लेकिन यहाँ पे इग्नोर करना मुश्किल है, यहाँ पे आप स्टोइनिस को ले सकते हो, ठीक है। रवि अश्विन की तेरह विकेटें, अक्षर की नौ है, अभी कोविड से जूझ रहे हैं। बाकी अब एलबीडब्ल्यू बोल्ड परसेंटेज में नोटिया का देखो यार, forty one percent wickets bowled में है। हमें बोल्ड और एलबीडब्ल्यू के तैंतीस पॉइंट मिलते हैं, नॉर्मल विकेट के पच्चीस पॉइंट, यही रीज़न है मैं रोज़ बताता हूँ। अश्विन उनतीस है, काफ़ी ज़्यादा है, अक्षर भी उनतीस है, उमेश यादव पच्चीस पॉइंट दो, ईशांत शर्मा अट्ठाईस, मिश्रा जी तेईस, वोक्स बीस, कगीजो रबाडा सोलह, टॉम क्यूरन बारह पॉइंट पाँच। दोस्तों यहाँ पे अगर नेथन कुल्टर नाइल फिट हो जाते हैं, एडम मिलने की जगह डायरेक्टली टीम में आ जाएंगे, उनको निगल है, ये बताया गया था कोच जयवर्धने के द्वारा मैच टू के बाद। अब तो मैच तीन हो गए हैं, लेकिन उनके पास एक ऑप्शन है जयंत यादव, जिन्होंने अभी तक छः विकेटें ली हैं और छः की छः लेफ्ट हैंडर्स की हैं। अब इनके पास लास्ट ईयर भी ये टैक्टिक यूज़ हुआ था और इन्होंने जयंत यादव ने शिखर को आउट भी किया था दूसरी ही गेंद पे, सिर्फ इसीलिए खिलाया गया था ताकि शिखर को आउट करें। और नोटिस करोगे अगर तो इन यहाँ पे दिल्ली की टीम में आपको ऋषभ पंत भी दिख जाएंगे लेफ्ट हैंडर, और इवन की आपको ओपनिंग पे वो दिख जाएंगे शिखर धवन। तो अच्छा टैक्टिक होगा और जयंत यादव आते हैं तो मिलने की जगह आ, कोई बुरी बात नहीं है अगर तीन ओवरसीज़ के साथ चले जाए सिर्फ टीम, क्योंकि भैया भले ही Quinton de Kock, Kieron Pollard, Trent Boult तीन ही ओवरसीज़ बनेंगे, बट मुझे लगता है ये हाई चांस है कि यहाँ पे आपको जाते दिख सकते हैं मिलने और जयंत यादव आते दिख सकते हैं। के बेस्ट परफॉर्मेंस आप कहोगे मिक्सड हैं। सूर्य कुमार मुझे सबसे कंफर्टेबल बैट्समैन लगे, रोहित ने ठीक ठाक खेला है, डिकॉक ने ठीक ठाक खेला है, ईशान किशन ने पहले मैच में सही खेला था, उसके बाद लास्ट मैच में पोलार्ड, सारे बैट्समैन मिक्सड रहे हैं इनके। बॉलिंग में आप देखोगे वही नाम आ रहे हैं, ट्रेंट बोल्ट छः विकेट, बुमराह तीन विकेट है, क्रुणाल तीन विकेट है। हमने आखिरी मैचेस में ट्राई किया राहुल चाहर को, विकेट्स लेके जा रहे हैं इस ग्राउंड पे ही, दो दो तीन तीन विकेट लगे गए हैं पिछले मैचेस में। ओवर भी देखोगे तो अच्छा खासा करते हैं, नौवां, ग्यारहवां, तेरहवां, पंद्रहवां। बोल्ट आके अठारहवां और बीसवा डा, बीसवां डाल रहे हैं, मेहनत ज़्यादा कर रहे हैं, बुमराह विकेट लेके जा रहे हैं बोल्ट, ठीक है, सत्रहवां और उन्नीसवां ओवर बुमराह डाल रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो ये है, मैंने ये भी बताया कौन सा ओवर कब डाल रहे हैं, नोटिस करके चलना। हर एक प्लेयर का यहाँ पे आप देख सकते हो कौन करता क्या है। आपको जयंत यादव के बारे में नहीं पता, ये भारत के लिए भी टेस्ट मैच खेल चुके हैं, हाफ सेंचुरी भी कर चुके हैं और विकेट्स तो लेते ही हैं। वैसे तो ये हरियाणा की टीम में जाके ऑलराउंडर का काम करते हैं, मुंबई इंडियंस की टीम में आप इनको केवल बॉलर के तौर पर देखना। बड़ी बात यह है कि मुंबई से पिछले एक दो साल पहले लास्ट ईयर ये मुंबई में ज्वाइन किया, उससे पहले कहाँ थे ये, दिल्ली कैपिटल्स की ही टीम में थे। सत्रह not out plus दो विकेट, फिफ्टी नाइन प्लस एक विकेट रिसेंटली ओडीडी मैचेस में।
ठीक है, ऐसे ही इनका फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख सकते हो, कोई ऐसे लिख के नहीं देता आपको, मैं एक पेज में लिख के देता हूँ। लोग पता कैसे लिखते हैं, क्विंटन डिकॉक, फिर नेक्स्ट स्टार प्लेयर दूसरा रोहित, नेक्स्ट चार पांच प्लेयर्स का लिख देंगे, वो भी स्टार प्लेयर एक पेज पे। मैं हर एक प्लेयर का लिख के देता हूँ, ये सिर्फ आपके लिए करता हूँ मैं दोस्त, तो ध्यान रखो। अब यहाँ मान लो कि खेल जाते हैं जयंत यादव, तो आपको पता है सिक्सटी थ्री मैच में अड़तीस विकेटें हैं, दो सौ छप्पन रन हैं, ऐसी चीज़ें नोट करके चलो। लास्ट ईयर स्टैट्स में ईशान किशन इनके टॉप स्कोरर थे, क्विंटन डिकॉक इनके पास थे, अच्छा खेले थे, सूर्या थे, रोहित थे, हार्दिक थे, वही प्लेयर्स इनके लिए कैरी ऑन कर रहे हैं और अच्छा खेल रहे हैं। टॉप सेवन देखो, यही इनका टॉप सेवन है अभी, ठीक है। बॉलिंग में आप देखोगे जसप्रीत बुमराह पंद्रह मैचेस में सत्ताईस विकेट, बोल्ट ने पच्चीस विकेट पंद्रह मैच में, राहुल चार पंद्रह मैच में पंद्रह विकेट, यही तीन इनके लिए विकेट लेके जा रहे हैं सबसे ज़्यादा। कृणाल इस विकेट पे गेम में आ रहे हैं, अगर कुल्टरनाइल आ जाते हैं टीम में उनका भी ध्यान रखना। इनके लिए बोल्ड एलबीडब्ल्यू देखोगे तो बुमराह भैया ने चौंतीस परसेंट विकेट बोल्ड में, कृणाल पांड्या चौबीस परसेंट, राहुल चाहर चौबीस परसेंट के करीब तेईस पॉइंट चार, बोल्ट बीस पॉइंट से इस साल बढ़ गया है। पिछली तीनों विकेटें तो इन्होंने एलबीडब्ल्यू बोल्ड ही तो किया, लेकिन टेल एंडर्स के पर हमें तो पूरे तैंतीस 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 नाइन्टी नाइन पॉइंट दे गए वहाँ से, चार बोनस अलग सोचो। नेथन कुल्टरनाइल सत्रह पॉइंट एक, कुल्टरनाइल धवल कुलकर्णी सोलह पॉइंट तीन, हार्दिक पांड्या ग्यारह पॉइंट नौ, पोलार्ड ग्यारह पॉइंट छः। आज तक सिर्फ एक ही बार एलबीडब्ल्यू किया पांड्या ने, इनका बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज कम है, बॉलिंग वैसे कर ही नहीं रहे अभी। सिक्स्थ बॉलर का रोल आज पोलार्ड अदा कर सकते हैं फिर से। एम आई वर्सेस डीसी के अब हम मैचअप्स देखेंगे, मुंबई से बैट्समैन और दिल्ली से बॉलर। पहले रोहित शर्मा का देखोगे, जहां आपको एल वाई दिख जाए ना वो लास्ट ईयर है, पिछला साल, जहां वन दिखे एक बार आउट हुए हैं, जहां दो दिखे दो बार आउट हुए हैं, ठीक है। रोहित ने एक मैच तो स्किप ही कर दिया था दिल्ली के आगे इंजर्ड की वजह से, तब ईशान किशन ने ओपनिंग करी थी। तो इनका जो मैचेज हैं, एक, एक पिछले साल में विकेट गई थी नोटिया पे, एक गई थी रवि अश्विन पे, बाकियों को डोमिनेट किया था, लेकिन ईशांत और अक्षर के आगे स्ट्रगल है, दोनों भी इंजर्ड है, ध्यान मत देना, अक्षर को कोविड है, ईशांत को निगल है, ठीक है। और इसके अलावा मिश्रा जी ने इनको तंग किया सबसे ज़्यादा, इस पर आपको गौर कर लेना है मिश्रा जी पे, क्योंकि भैया मिश्रा जी ने इनको छः बार आउट तो किया, लेकिन पिछली सत्रह गेंदों में चौदह रन दिए हैं रोहित को और चार बार आउट किए जो मिश्रा जी ने रोहित को डाली हैं। शायद ये लिख के दे देंगे बैटल आपको, लेकिन ये बैटल में इतना इनडेप्थ नहीं जाएगा कोई जितना cric11 forecast जा रहा है। और एक भी बाउंड्री नहीं है पिछली सत्रह गेंदों में, ध्यान रखना, ये पिछली पांच आई पी एल्स में ऐसे हुआ है, रोहित को तंग करके रखा हुआ है मिश्रा जी ने, ध्यान रखना। Quinton de Kock, Quinton de Kock देखोगे रबाडा के आगे जीरो बार विकेट है, लेकिन अपने ही टीममेट नोटिया के आगे आउट हुए थे एक बार, रबाडा को डोमिनेट किया है। अश्विन के आगे चार बार विकेट है, क्या हो रहा है, लेफ्ट, लेफ्ट हैंडर के आगे ऑफ स्पिनर फिर से काम कर रहा है, चार बार विकेट। मार्कस स्टोइनिस दो बार, उमेश यादव एक बार। तो अगर हैरान मत होना, इवन रवि अश्विन आपको आज बॉलिंग में ओपनिंग करते दिख जाए तो। सूर्या का रबाडा के आगे दो बार विकेट है, नोटिया के आगे एक बार है, ईशान किशन का रबाडा के आगे एक बार है, बाकी सबको मुंबई इंडियंस के लिए ईशान किशन ने डोमिनेट किया था लास्ट ईयर दिल्ली के आगे। पोलार्ड क्या देखोगे, लास्ट ईयर रबाडा के आगे दो बार आउट हुए हैं, यहाँ पे आप देख रहे हो रबाडा के आगे दो बार आउट हुए हैं पोलार्ड।
टोटली आप देखोगे। और रवि अश्विन देखोगे पांच बार आउट कर चुके हैं पोलार्ड को। अश्विन, अश्विन द ग्रेट हर जगह आ रहे हैं मेरे भाई। मिश्रा जी के आगे काफ़ी पिटाई करी थी, मुझे आज भी मैच याद है, Mumbai Indians versus Sunrisers Hyderabad. Mumbai Indians की पांच विकेटें जा चुकी थी, सनराइजर्स मैच जीती पड़ी थी, मिश्रा जी के एक ओवर में पच्चीस पच्चीस रन मार के मैच जिता दिया था पोलार्ड ने। हार्दिक पांड्या, कगीजो रबाडा के आगे दो बार विकेट है, नोटिया के आगे एक बार विकेट है, रवि अश्विन के आगे जीरो बार विकेट है। ये नौ कहाँ से आ गया मेरे दोस्त, टाइपिंग एरर, ठीक है। यहाँ जीरो बार विकेट है, लेकिन मार्कस स्टोइनिस के आगे दो बार विकेट है, जिसमें लास्ट ईयर की भी एक विकेट है, इवन नोटिया की भी ये लास्ट ईयर की विकेट है, तो ध्यान रखना। क्रूनल पांड्या का देखोगे रवि अश्विन के आगे जीरो बार विकेट है, स्टोइनिस के आगे लास्ट ईयर एक बार विकेट है क्रूनल पांड्या का, लेकिन तीन बार गए हैं, ये भी ध्यान रखना। शिखर धवन, इंटरेस्टिंग बैटल, मैंने आपको जयंत यादव का बताया, यूज़ किया गया था पर्टिकुलरली इनको शिखर के लिए ही टीम में लाया गया था। शिखर एक्चुअली दो सेंचुरीज करके आ रहे थे दूसरी टीम्स के खिलाफ, तो यहाँ पे बड़ी बड़ी नॉक्स खेली हुई थी, तो इन्होंने जयंत को यूज़ किया था और उन जयंत ने दूसरी ही गेंद पे इनको आउट कर दिया था, ठीक है। और नेथन कुल्टर नाइल है, इन्होंने भी एक बार विकेट ली है, बुमराह ने एक बार ली है, ट्रेंट बोल्ट ने एक बार ली है, पिछले साल राहुल चाहर ने भी इनको विकेट लिया था। पृथ्वी शॉ, तीन मैचेस शॉ खेले थे, चौथा मैच खेले नहीं थे, मुंबई और दिल्ली के जो मैचेस हुए थे चार हुए थे, चौथा खेले नहीं थे फाइनल। तीनों में ट्रेंट बोल्ट ने इनकी विकेट ली थी। ट्रेंट बोल्ट ने मुश्किल करा हुआ है पृथ्वी शॉ के लिए, दोनों साइड स्विंग करते हैं स्टार्ट में। अगर यहाँ पे बोल्ट को स्विंग मिलता है, देखो मुंबई में मैच होता तो मिलता, लास्ट ईयर में मुंबई में हुआ था इनके एक दो मैच, वहाँ स्विंग मिला था। चेन्नई में कितना मिलकर देखना होगा, अगर मिल गया तो बोल्ट खतरनाक है शॉ के लिए, लेकिन चेन्नई में स्विंग कम हो रही है। राहुल चाहर एक विकेट लेके गए हैं पृथ्वी शॉ की। स्टीवन स्मिथ बुमराह के आगे तीन बार गए हैं, नेथन कुल्टर नाइल के आगे दो बार गए हैं, ऋषभ पंत यहाँ पे बुमराह के आगे लास्ट ईयर एक बार गए, क्रुनल पांड्या के आगे लास्ट ईयर एक बार गए, कुल्टर नाइल के आगे लास्ट ईयर एक बार गए। टोटली भी इन तीनों प्लेयर्स के आगे मल्टीपल टाइम्स गए हैं। बुमराह के आगे पांच बार, फाइन लेग पे दो छक्के मुझे नहीं भूलते ऋषभ पंत के बुमराह को, लेकिन उसके अलावा बुमराह ने डोमिनेट किया है किसको, पंत को। क्रुनल पांड्या तीन बार विकेट लिया है, नेथन कुल्टर नाइल भी तीन बार लिया मेरे दोस्त। मार्कस स्टोइनिस देखोगे ट्रेंट बोल्ट के आगे एक बार विकेट है और इसके अलावा जसप्रीत बुमराह के आगे तीन बार विकेट है। लास्ट ईयर बुमराह ने स्टोइनिस को दो बार आउट किया था, ट्रेंट बोल्ट ने एक बार किया था। ये वही मैच है लास्ट ईयर वन वाला जो फाइनल मैच हुआ था, पहली गेंद पे या दूसरी गेंद पे ट्रेंट बोल्ट को, ट्रेंट बोल्ट ने मार्कस स्टोइनिस को कॉट बिहाइंड कर दिया था। दोस्तों यदि आपको ऐसा लगता है कि ऐसी इन्फॉर्मेशन कोई नहीं दे रहा जो कि लगना चाहिए, क्योंकि कोई दे नहीं रहा, और आप भी वैसे हैं जो मकान वगैरह पे ध्यान नहीं दे के किसी प्रैक्टिकलिटी पे चलते हैं और लोगों की बातों में आकर बुद्धू ना बनने की बजाय स्मार्ट बनने में यकीन रखते हैं, तो यहाँ पे आपका सबसे पहला जगह है आने के लिए। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट में है सबसे ऊपर। मेरी प्यारी फोरकास्ट फैमिली है, रोज़ अच्छे अच्छे कमेंट्स करती है, उनके कमेंट्स भी पढ़ना, सबसे ऊपर मेरा मिलेगा, वहाँ से टेलीग्राम में भी आना। गलती मत करना इधर उधर जाने की, क्योंकि हमारे नाम पे बहुत लोग पैसे मांग रहे हैं। हमारी सर्विस फ्री है, ऐसी चीज़ हम बेच नहीं सकते जिसने हमें इतना प्यार दिया है, वही मेरे लिए क्रिकेट है। एक लाख पैंसठ हज़ार जुड़े हैं, आप भी जुड़ जाएं वीडियो के डिस्क्रिप्शन या टॉप के कमेंट से।
यदि आपने लाइक कमेंट ही नहीं किया है तो वो भी ज़रूर करें, और सब्सक्राइब नहीं किया वो तो सबसे ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि मैं ग्रैंड लीग की रोज़ वीडियोस डाल रहा हूँ जिससे बेहतर से बेहतर रैंक आ रहा है, और वो वीडियो का नोटिफिकेशन तभी आपको आएगा अगर आप बेल आइकन दबा देंगे सब्सक्राइब करके। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, कभी किसी अच्छे इंसान को भी सपोर्ट करके कभी ट्राई करके देखिए। चलिए wicket keeping section, Rishabh Pant, Quinton de Kock, Ishan Kishan, तीन प्लेयर्स हैं। ईशान किशन का हेड टू हेड वगैरह रिकॉर्ड देखा बेहतरीन है, इसीलिए डिफरेंशियल प्लेयर कैटेगरी में मैं इनको रखता हूँ। यहाँ पे मिडिल ऑर्डर में आएंगे टू डाउन पे। क्विंटन डिकॉक है ओपनिंग पे आ रहे हैं, प्लस एडवांटेज विकेट कीपिंग का है, जो रीज़न है कि मैं इनको ले रहा हूँ। ऋषभ पंत को भी ऑब्वियसली मैं इसी रीज़न से लेना चाहता हूँ, लेकिन अभी के लिए मैंने टीम में ऋषभ पंत को इग्नोर किया है। इसका रीज़न ये है, बुमराह के आगे मैचअप, नेथन कुल्टर नाइल अगर बाई चांस आते हैं ठीक है, वरना कृणाल भी हैं। यहाँ हल्का सा मैंने रिस्क लेकर ऋषभ को भी रोका हुआ है। और क्या है कि मुंबई से दिल्ली, चेन्नई में आ रही है दिल्ली की टीम, थोड़ा एडजस्टमेंट में प्रॉब्लम आ सकता है। मुझे लगता है स्टंपिंग वैल्यू ज़्यादा है पंत के लिए इस मैच में, बट बल्लेबाजी में शायद थोड़ा मुश्किल हो। अभी के लिए मैंने यहाँ पे आपको ऑप्शन दी है, हम यहाँ रुक के बल्लेबाजी पे चलते हैं। दोस्तों बल्लेबाजी में सूर्य कुमार यादव पहली चॉइस रहेंगे, मोस्ट फ्लुएंट प्लेयर मुझे मुंबई से लगे हैं, चाहे पिछले मैच में केवल दस रन किए, फ्लुएंटली खेल रहे हैं, अच्छे से खेल रहे हैं। शिखर धवन लास्ट मैच में एक होता है ना फ्लॉलेस इनिंग्स, मैंने शिखर की बहुत इनिंग्स देखी हैं। आईसीसी के टूर्नामेंट्स में ना शिखर धवन अलग लेवल पे खेलते हैं, लेकिन जो इनकी लास्ट टाइम की इनिंग्स थी, इनकी एक जो खराब शॉट था उस पर ही आउट हुआ, नब्बे तक ना कोई शॉट नहीं था। हम इतनी इनिंग्स देखते हैं, सैमसन की हमने हंड्रेड देखी थी, तीन कैच छूटे थे उनकी उस हंड्रेड में, इनके नब्बे में एक भी कोई कैच नहीं छूटा था, कुछ नहीं छूटा था, सब फ्लॉलेस इनिंग्स था। एक आधा हल्का सा मौका बना था, लेकिन वो भी कोई जेन्युइन मौका नहीं था। तो Shikhar Dhawan was on top form, I hope कि वो अपनी टॉप फॉर्म को was in top form continue करें। शिखर को मैंने लिया और रोहित को मैंने लिया है। रोहित को इसलिए लिया, देखिए मुंबई का लास्ट टाइम का प्लान सिंपल था, पहले दस ओवर में पिटाई कर लो जितनी करनी है, क्योंकि दस बारह ओवर के बाद ये विकेट स्लो अगर हो रहा है तो रोहित को दिक्कत आ रही, रोहित की टीम को दिक्कत आ रही थी, फिनिशिंग नहीं कर पा रहे थे मुंबई इंडियंस। लास्ट मैच में पोलार्ड ने हेल्प करी, बट वो भी कोई टॉप क्लास फिनिश नहीं थी, एकदम लास्ट में दो सिक्सेस मारे थे। पृथ्वी शॉ है, बोल्ट क्या मैचअप आपने देखा लास्ट मैच में मैंने इनको लिया, रन्स किए, पहले मैच में भी हमने इनको लिया जब इन्होंने इतनी अच्छी इनिंग्स खेली। अभी के लिए मैं यहाँ इग्नोर कर रहा हूँ पृथ्वी शॉ को, इसका रीज़न सिंपल है, ट्रेंट बोल्ट के आगे तीन में से तीन बार विकेट है, वहाँ मैं रिलाई कर रहा हूँ। पृथ्वी शॉ ने ना जो गैप दिया हुआ था अपने स्टांस में वो छोड़ दिया, जिसका फ़ायदा ट्रेंट बोल्ट उठाते थे। रिकी पॉन्टिंग के साथ इन्होंने हेल्प करी है, सबसे ज़्यादा इनकी जो हेल्प करी है इनके मुंबई के कोच ने करी है। ये मुंबई के लिए लोकल कंडीशंस में खेलते थे, यानी वानखेड़े में, वहाँ इनकी हेल्प होती थी। यहाँ क्या करते हैं देखते हैं, बट मैं पृथ्वी शॉ को इग्नोर कर रहा हूँ। स्टीवन स्मिथ को आप ले सकते हो, वन डाउन पे आएंगे, लास्ट मैच पे मैंने पिक किया था, ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन ज़्यादा कुछ अच्छा भी नहीं किया इन्होंने। अब क्या है कि स्टीवन स्मिथ ऐसी विकेट पे अच्छे हो सकते हैं, और दिल्ली को पता है कि लास्ट मैच में वानखेड़े में इन्होंने स्टीवन स्मिथ को प्रेशर में दिया हुआ था कि तेज़ी रन करना है, तेज़ रन करने के चक्कर में जा रहे थे। मुझे नहीं लगता कि इनको इस ग्राउंड पे इतना प्रेशर देंगे, शायद तीस बॉल चालीस रन या तीस बॉल पैंतीस रन इस मैच इस ग्राउंड पे एक अच्छी इनिंग्स बन के निकले स्टीवन स्मिथ के लिए, अगर ये एंकर का रोल करे।
हार्दिक पांड्या हैं, बॉलिंग कर नहीं रहे, बल्ले से नीचे आ रहे हैं, अब तो पोलार्ड भी ऊपर आ रहे हैं, इस वजह से इग्नोर कर रहा हूँ। अब हम चलेंगे ऑलराउंडर्स पे। वोक्स मेरी पहली चॉइस रहेंगे, मैंने एक मैच में भी इनको दिल्ली का ड्रॉप नहीं किया, पहले मैच में कैप्टनसी भी करी थी, वहाँ पे दो विकेट लेके गए थे इंक्लूडिंग वन बोल्ड और एक रन आउट भी किया था डायरेक्टेड। तो वोक्स जैसा प्लेयर मुझे हर बार पॉइंट देता है, अंडररेटेड है। नेक्स्ट मैंने लिए कृणाल पांड्या। कृणाल और पोलार्ड में मैं थोड़ा कंफ्यूज था, अगर बल्ले से देखेंगे तो पोलार्ड बेहतर हैं, गेंद से देखेंगे तो कृणाल बेहतर हैं। फील्डिंग में दोनों का ही रोल है, दोनों कैचेस बहुत करते हैं। कृणाल का क्या है कि यार ये लास्ट अगर दो तीन ओवर ही कर रहे हैं और पोलार्ड भी दो ओवर कर रहे हैं, फिर तो सर्टनली पोलार्ड को लेना चाहिए, जिस लास्ट मैच में इन्होंने तीन किए इन्होंने दो, लेकिन कंफ्यूजन है पोलार्ड कितना करेंगे फॉर द टाइमिंग, इसीलिए मैंने कृणाल को लिया है पोलार्ड के ऊपर। स्टोइनिस का मैंने आपको स्पेशली बोला, ऐसे ग्राउंड पर स्टोइनिस ज़्यादा माहिर हैं, मैं ये मानता हूँ, क्योंकि इनकी बॉलिंग से भी रोल रहेगा। अब दिल्ली कितने बॉलिंग ऑप्शंस रखती है वो देखना होगा। अभी तक ज़्यादा इन्होंने ओवर किए नहीं है स्टोइनिस ने, पहले दो मैचेस में ज़रूर किए थे थोड़े थोड़े से, बट इस ग्राउंड पे मुझे लगता है रोल ज़्यादा रह सकता है। वानखेड़े में मीडियम पेसर लगाना मतलब रन खाना, मीडियम पेसर, फास्ट बॉलर की बात नहीं हो रही। यहाँ पे चेन्नई के ग्राउंड में, चिन्ना इधर चिदम्बरम में, एम ए चिदम्बरम, यहाँ पे भैया बन रहे हैं थोड़े मीडियम पेसर्स के विकेट्स, तो ध्यान रखना। ललित यादव को मैंने आपको अभी तक ज़्यादा ट्राई करने को बोला नहीं, इस मैच में स्लोअर वंस यूज़ हो रही हैं, स्लोअर बॉलर्स यूज़ हो रहे हैं, यही रीज़न है स्टोइनिस वाला, स्लोअर वन स्टोइनिस करते हैं, स्लो लेफ्ट यहाँ पे स्पिन करेंगे ललित यादव, ऑफ स्पिन कर लेंगे ये, और मुझे लगता है ये भी काम आ सकते हैं, तो दिल्ली के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं, इनको भी ट्राई कर सकते हो। मैं चल रहा हूँ बॉलिंग सेक्शन में, यहाँ और कोई खेलने का ज़्यादा चांस रखता नहीं है। मे बी नीशम अगर यहाँ पे मुंबई अपना थोड़ा डेप्थ चेंज करना चाहे, बॉलर एक्स्ट्रा तो है ही मिलने, उसकी जगह नीशम करके। बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट को लिया है, विकेट्स निकाल रहे हैं, बीसवां ओवर कर रहे हैं, उसी में ही काफ़ी विकेट लेके जा रहे हैं। राहुल चाहर है, इनको मैंने लिया है, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, और उम्मीद करूंगा बोल्ट इवन शॉ को लेके जाएं, ताकि इस टीम में हमारे पास फ़ायदा होगा, डबल एक प्लेयर जाएगा लोगों का और एक विकेट हमारी आएगी अगर मेरा टैक्टिक चलता है तो। राहुल चाहर के अलावा यहाँ पे मैंने कगीजो रबाडा को लिया है, ये है इंपॉर्टेंट प्लेयर दिल्ली से, क्योंकि ये वहाँ के मेन विकेट टेकर है। राहुल चाहर मुंबई से दो मैचेस में तीन तीन विकेट लेके आए हैं इसी ग्राउंड पे। आवेश खान मैंने यहाँ पे लिया है, बुमराह को मैंने यहाँ पे लिया। पीयूष भाई क्या हम बुमराह को ड्रॉप करके स्टोइनिस ले सकते हैं? ले सकते हो, लेकिन मैं बैक कर रहा हूँ बुमराह को दो से तीन विकेट के लिए। डिपेंड करता है यार कि क्या कैसे खेलती है इनको टीम दिल्ली की, क्योंकि अभी तक बुमराह को टीम संभल के खेल रही है, रन्स नहीं कर रही लेकिन विकेट भी नहीं दे रही। ये है मेरा टीम प्रीव्यू। रवि अश्विन तो ऑब्वियस ग्रैंड लीग पिक रहेगी इस मैच में, इस ग्राउंड पर स्पिन होता है, अभी तक अश्विन को केवल एक विकेट मिला टूर्नामेंट में, बट भूलिए मत अश्विन थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी दे देते हैं, साथ में आपको स्पिन दे देते हैं, और ये ग्राउंड उनका होम ग्राउंड है, अपने घर पे तो हर कोई शेर होता है, ये तो फिर अश्विन है, असल में भी शेर है। तो यहाँ पे ये ऑप्शंस है। मैरी वाला के हिसाब से मेरी जगह मेरे को लगता है मनीमरन सिद्धार्थ या इवन कोई और आ सकता है, एडम मिल की जगह मुझे लगता है कोई और आ सकता है, फिर भी अगर मिल खेलते हैं तो ये ट्राइबल रहेंगे, ठीक है, ये इनको ट्राई कर लेना। बाकी और कोई मेरे को लगता नहीं है चेंजेस होने चाहिए। नोटिया बाई चांस आते हैं तो वो हैं, और कोई मेरे को यहाँ दिख नहीं रहा। इवन मोहसिन खान, प्रवीण दुबे, जय यहाँ पे जयंत यादव में भी, बट और कोई मुझे चेंजेस दिख नहीं रहे।
मेरा टीम कॉम्बिनेशन ये है दोस्तों, इसमें स्टोनिस का आप चेंज कर सकते हो, वो रिकमेंडेड है। इवन आप पास एक जो प्लेयर आएगा यहाँ पे बुमराह की जगह स्टोनिस और शॉ दोनों आ जाएंगे, ये आप चेंजेस कर सकते हो, सेफ जाना है तो। कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी मैंने अपनी कप्तानी अभी भी शिखर धवन को दी है। लास्ट टाइम की इनिंग्स देखते हुए बहुत बना इनको कैप्टनसी देने का, अपने प्राइम फॉर्म में मैं कहूँगा अपनी बेस्ट फॉर्म में। जनरली मैं शिखर को उतना सीवीसी करता नहीं हूँ, अगर आपने नोटिस किया, और लास्ट मैच में किया था और इस मैच में भी कर रहा हूँ। अब वीसी के तौर पे मेरे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस है, या तो मैं सोच रहा था कि वोक्स के लिए जाऊँ एक ऑलराउंडर के लिए, या रोहित के लिए, या क्लियर कट ट्रेंट बोल्ट के लिए, बट मैं रोहित के लिए गया हूँ। मुझे लगता है स्टार्टिंग में आके थर्टी प्लस करने की कोशिश रहेगी इनकी पावर प्ले में ही, वहीं पे मुझे चालीस पचास पॉइंट दे देंगे। लंबा टिकते हैं तो आपको पता है रोहित क्या करते हैं, ओडीआई में तो आपने देखा ही है, अकेले प्लेयर जो ट्रिपल सेंचुरीज डबल सेंचुरीज की ट्रिपल कर चुके हैं, तीन बार कर चुके हैं मतलब। तो यही रीज़न है कि मैं रोहित को यहाँ पे वीसी कर रहा हूँ और सी कर रहा हूँ धवन को। ऑप्शंस मैंने आपको दिए हैं, सेफ टीम से मैं ज़्यादा सोचता नहीं हूँ, यही रीज़न था कल रैना को ड्रॉप करना, परसों गेल को ड्रॉप करना और अग्रवाल को लेना। तो ये डिसीजंस लेने पड़ते हैं दोस्त, कभी ना कभी ये डिसीजन गलत भी प्रूव होंगे, उम्मीद करूँगा तब भी आप साथ देंगे। अभी तक डिसीजन चल रहे हैं तो आप ज़रूर दे रहे हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई, चैनल पे लाइक सब्सक्राइब करके शेयर करके टेलीग्राम में ज़रूर जुड़ेंगे। सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, लाइक करना भूल जाते हो, कितना बुलवाओगे मुझसे।